World Bank के अध्यक्ष डेविड मॉलपॉस हाल ही में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए बताया कि कोरोना महामारी और विकसित अर्थव्यवस्थाओं के बंद होने से 6 करोड़ से ज्यादा लोग गरीबी के दलदल में फंस जाएंगे। ये लोग सिर्फ एक सौ बयालीस रुपये प्रतिदिन पर गुजारा करते हैं। हाल ही के दिनों में गरीबी खत्म करने की दिशा में जो प्रगति की है उससे बहुत कुछ खत्म हो जाएगा। विश्व बैंक ने कोरोना संकट से निपटने के लिए 100 विकासशील देशों को 160 अरब डॉलर की सहायता देने की घोषणा की है। ये पूरी सहायता 15 महीने के समय में दी जाएगी। डेविड मालपास ने आगे कहा कि World Bank ने महामारी के इस दौर में तेजी से कदम उठाए हैं और 100 देशों में आपात सहायता अभियान शुरू किया है। इन देशों को 160 अरब डॉलर की राशि 15 महीने में दी जाएगी। बता दें कि इन 100 देशों में दुनिया की करीब 70 फीसदी आबादी रहती है। इन सभी देशों की मदद के लिए कार्यक्रम को देश के हिसाब से ही तैयार किया गया है, जिसके चलते सभी देश कोरोना संकट का मुकाबला कर सके। मालपॉस ने कहा कि इस कार्यक्रम से स्वास्थ्य व्यवस्था मजबूत होगी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.